नमस्कार दोस्तों, job updates यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले NIT Hamirpur में जो भी छात्र फॉर्म अप्लाई किए थे और गूगल सीट में अपना रिस्पांस दिए हैं उसके विषय में। तो यहाँ पे टोटल 68 छात्रों ने अपना रिस्पांस फिलअप किया है। हम अभी बात करते हैं वन बाई वन की किस पोस्ट के लिए कितने छात्रों ने किया है और कितना हाईएस्ट स्कोर है, कितना मिनिमम स्कोर है। तो चलिए हम सीधे डिटेल्स में देख लेते हैं। सबसे पहले हम ऑफिस अटेंडेंट, लैब अटेंडेंट की बात करेंगे। तो यहाँ पे ऑफिस अटेंडेंट और लैब अटेंडेंट में किसी भी छात्र ने कोई भी रिस्पांस फिलअप नहीं किया है। बात करें असिस्टेंट रजिस्ट्रार में, तो NIT Hamirpur से एक छात्र ने असिस्टेंट रजिस्ट्रार में अपना डाटा दिया है, जिसमें 56 मार्क के साथ इन्होंने अपडेट किया है, लेकिन नाम नहीं दिए हैं। नाम में यहाँ 6 इन्होंने मेंशन कर दिया गया है। तो उम्मीद करते हैं कि जो भी हैं इनका सिलेक्शन आसानी से असिस्टेंट रजिस्ट्रार के पद पे हो जाएगा। नेक्स्ट हम चेक करते हैं जूनियर असिस्टेंट की। जूनियर असिस्टेंट में यहाँ टोटल 13 छात्रों ने अपना अपडेट्स दिया है। 13 छात्रों में बोले तो लोकेश जी नंबर 1 पे 75 नंबर के साथ चल रहे हैं, 65 नंबर के साथ कन्हैया शुक्ला सेकंड पे, नीरज जी हैं 65 नंबर के साथ थर्ड पे। तो दोनों लोग 65 मार्क्स है, तो जिनका एज ज़्यादा रहेगा उनको अपर, अ, ज़्यादा प्रियोरिटी दी जाती है। 64 के साथ शुभम तोमर फोर्थ पोजीशन पे हैं, ऐसे ही सिक्स पोजीशन पे 61 मार्क्स के साथ साहू जी हैं। डिटेल्स आप स्क्रीन पे पॉज करके देख लीजिएगा। अब बात करें कैटेगरी वाइज, तो यहाँ पे सबसे पहले हम यूआर कैटेगरी को चेक करेंगे। यहाँ पे यूआर कैटेगरी में 7 स्टूडेंट्स ने अपना डाटा फिडअप किया है। कट ऑफ की बात करें तो यहाँ लगभग 60 प्लस ही कट ऑफ रहने वाली यूआर कैटेगरी के लिए NIT Hamirpur में जूनियर असिस्टेंट के पद के लिए। यदि ओबीसी की बात करें तो यहाँ पे दो छात्रों ने फॉर्म अपडेट किया है। लोकेश जी 75 नंबर के साथ फर्स्ट में हैं और बैनलू जी जो हैं वो 58 नंबर के साथ सेकंड पोजीशन पे दिख रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप दोनों लोगों का सिलेक्शन हो जाए। कट ऑफ की बात करें तो यही लगभग, अ, 55, 56 के आसपास जानी चाहिए ओबीसी कैंडिडेट के लिए। और जूनियर असिस्टेंट में बात करें एससी कैंडिडेट के लिए, तो यहाँ पर भी दो कैंडिडेट्स ने अपना डाटा फीडअप किया है। पूजा और ममता जी हैं जो कि 49 नंबर के साथ पूजा एससी कैटेगरी में फर्स्ट पे और ममता जी 47 स्कोर के साथ सेकंड पे दिख रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि आप दोनों लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। कट ऑफ की बात करें आप लोगों के डाटा फिलअप के अनुसार तो 45 प्लस कट ऑफ रहनी चाहिए। एसटी कैटेगरी में भी यहाँ पे दो छात्रों ने अपना फॉर्म फिलअप किया है। 55 नंबर के साथ कुलदीप जी फर्स्ट पे शो कर हो रहे हैं और अखिल जी 53 नंबर के साथ सेकंड पे शो हो रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं कि 50 प्लस जिसका भी स्कोर है NIT Hamirpur में वो एससी कै-, एसटी कैटेगरी में सेलेक्ट हो जाएंगे। इसके बाद आप लोगों का सेकंड स्टेज होगा जिसमें आपका कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उस पर आपको परफॉर्म करके बताना होता है गूगल सीट, स्प्रेडशीट वगैरह पे। तो ये हो गए जूनियर असिस्टेंट के। हम नेक्स्ट चलते हैं सीनियर असिस्टेंट में। यहाँ टोटल 9 छात्रों ने अप-, अपना अपडेट्स दिया है, जिसमें राहुल जी 89 नंबर के साथ फर्स्ट पे चल रहे हैं, कुलदीप कुमार जी 75 के साथ सेकंड पे, 71 नंबर के साथ साहिल जी थर्ड पे, सार्थक ठाकुर जी हैं 70 नंबर के साथ फोर्थ पोजीशन पे। तो आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं। और सभी कैंडिडेट्स यहाँ पे यूआर के हैं। तो कट ऑफ की बात करें तो 70 प्लस ही कट ऑफ रहने वाली है सीनियर असिस्टेंट पोस्ट के लिए। बा-, बाकी इसके अलावा किसी भी छात्रों ने यहाँ पे अदर कैटेगरी में फॉर्म नहीं अप्लाई किया है। तो ये हो गया आपका सीनियर असिस्टेंट। हम नेक्स्ट देख लेते हैं।
सीनियर टेक्नीशियन में यहाँ 16 छात्रों ने अपना फॉर्म फिलअप किया है। सीनियर टेक्नीशियन 130 नंबर का पेपर था, जिसमें हिमांशु शर्मा जी 100 नंबर के साथ फर्स्ट पोजीशन पे अगर हम ओपन कैटेगरी की बात करें तो 94 नंबर के साथ मोहम्मद समीर सेकंड पे, दीपक कुमार जी हैं 94 के साथ थर्ड पे। ये दोनों सेकंड थर्ड की पोजीशन एज वाइज रखी जाती है। थर्ड पोजीशन पे यहाँ पे दिख रहे हैं जितेंद्र प्रसाद जी। ऐसे ही फोर्थ पे यहाँ दिखेंगे 90 नंबर के साथ आशीष कुमार जी। ये तो ओपन कैटेगरी में है, स्क्रीन को आप स्टॉप करके एक बार देख लीजिएगा। अब हम कैटेगरी वाइज चलते हैं, तो सबसे पहले हम यूआर कैटेगरी देखेंगे। यहाँ पे यूआर कैटेगरी में टोटल 11 छात्रों ने अपना डाटा दिया हुआ है, जिसमें 100 नंबर के साथ हिमांशु शर्मा जी फर्स्ट पे, दीपक कुमार जी 94 के साथ सेकंड पे, जितेंद्र प्रसाद जी 92 के साथ थर्ड पे, वीरेंद्र सिंह ठाकुर 86 के साथ अनरिजर्व कैटेगरी में फोर्थ कंडीशन पे चल रहे हैं। स्क्रीन पे आप सभी का डिटेल्स देख सकते हैं। यहाँ पे एसटी का कोई भी कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई नहीं किया हुआ है इसके पोस्ट के लिए। अब हम ओबीसी कैंडिडेट्स का डिटेल यहाँ पे चेक कर लेते हैं। ओबीसी में यहाँ पे तीन छात्रों ने अपना अपडेट्स दिया हुआ है, जबकि 94 के साथ मोहम्मद समीर फर्स्ट पे, आशीष कुमार 90 के साथ सेकंड पे और अंकित जी थर्ड पे। उम्मीद करते हैं कि आप तीनों लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा, बट अगर कट ऑफ की हम बात करें तो 90 प्लस ही कट ऑफ रहने वाली है, इससे डाउन नहीं जाएगा सीनियर टेक्नीशियन में, क्योंकि यहाँ 100 नहीं 130 का ये पेपर था। नेक्स्ट हम ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट का एक बार चेक कर लेते हैं। ईडब्ल्यूएस में अंकित कुमार जी हैं 68 नंबर के साथ एक ही स्टूडेंट्स ने फॉर्म को अप्लाई किया है। उम्मीद करते हैं कि अंकित जी आपका आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा। एससी कैटेगरी में बात करें तो संजू कुमार जी हैं, अकेले इन्होंने अपना गूगल शीट अप्लाई किया है, 73 नंबर के साथ दिख रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं कि संजू जी आपका आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा और 70 के आसपास कट ऑफ मान के चलिए। बहुत ज़्यादा छात्रों ने यहाँ पे फॉर्म को नहीं अप्लाई किया है, अभी बहुत छात्र अपना अपडेट्स नहीं दिए हैं, अगर वो दे देते हैं फिर भी सीनियर टेक्नीशियन की बात करें तो यहाँ पे लगभग सेवन टाइम्स स्टूडेंट्स को क्वालिफाई कराया जाएगा, तो आसानी से आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ये हो गया कैटेगरी वाइज सीनियर टेक्नीशियन की। अब हम चलते हैं टेक्नीशियन पोस्ट के लिए। सीनियर टेक्नीशियन में टोटल पंद्रह छात्रों ने अपना अपडेट्स दिया है, जिसमें पीडब्ल्यूबीडी के कोई भी कैंडिडेट्स नहीं है। बात करें स्कोर की तो 95 नंबर के साथ नीरज जी टेक्नीशियन पोस्ट में फर्स्ट में है। नीरज जी ने डबल एंट्री कर दिया है। सेकंड पे राजेश जी हैं 85 नंबर के साथ, 78 के साथ संजू कुमार जी हैं, आशीष कुमार जी हैं 70 नंबर के साथ फोर्थ पोजीशन पे दिख रहे हैं। स्क्रीन को आप लोग स्टॉप करके एक बार डिटेल्स देख लीजिएगा। बात करें कट ऑफ की तो ओपन कट ऑफ यहाँ पे 80 प्लस के आसपास उम्मीद रहने वाली है, क्योंकि अभी और भी अपडेट्स आने बाकी हैं, जो छात्र अभी अपडेट्स कर रहे हैं धीरे धीरे तो उनका अपडेट्स आ रहा है। तो 80 प्लस यदि आपका स्कोर है तो आप मान के चलिए कि आपका सेकंड स्टेज के लिए सेलेक्ट किए जाएंगे। अब हम कैटेगरी वाइज एक बार देख लेते हैं कि कितने छात्रों ने गूगल फॉर्म को अप्लाई किया है। तो सबसे पहले हम यूआर कैटेगरी से शुरू करेंगे। यहाँ पे UR, EWS, OBC, SC, ST candidates ने अपना अपडेट्स दे दिया है। यूआर कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पे तीन छात्रों ने अपना अपडेट्स दिया है, 85, 70 और 65 जो स्क्रीन पे आपको दिख रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप सबका सिलेक्शन हो जाएगा, बट अभी अपडेट्स और आने बाकी हैं। तो यदि सेवन टाइम्स स्टूडेंट्स को क्वालिफाई कराया जाएगा तो उम्मीद करते हैं कि आप सभी का सिलेक्शन हो जाएगा। तीन ही लोग हैं तो सेवन टाइम्स में आपका आने का आसान तरीका है कि आ सकते हैं। ऐसे अब हम ओबीसी कैटेगरी की बात कर लें।
ओबीसी कैटेगरी में यहाँ पे टोटल छः छात्रों ने अपना अपडेट्स दिया है, जिसमें 95 नंबर के साथ नीरज जी फर्स्ट पे हैं। उन्होंने दोबारा भी एंट्री किया 95 के साथ, तो इनको हम फाइव स्टूडेंट्स ही मानेंगे कि पांच छात्रों ने अपडेट्स दिया है। आशीष कुमार जी 70 के साथ सेकंड पे, गुलशन राणा जी भी डबल एंट्री किए हैं साठ नंबर के साथ और एक बार चालीस नंबर के साथ। तो गुलशन जी अपना क्लियर करें कि इनका स्कोर साठ है या चालीस है या फिर ये अलग अलग हैं। तो उम्मीद करते हैं कि दोनों एक ही हैं, तो ये अपना क्लियर कर लें कि साठ है या चालीस है। उम्मीद करते हैं कि आप सेवन टाइम्स स्टूडेंट्स में आप लोग सेलेक्ट हो जाएंगे और यदि अपडेट्स आता है तो आगे हम नया वीडियो इस पर बना देंगे। फिलहाल हमारे पास इतना ही अपडेट्स है जिन्होंने टेक्नीशियन पोस्ट के लिए ओबीसी कैटेगरी से अप्लाई किया हुआ है। एससी कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पे संजू कुमार जी टेक्नीशियन पोस्ट के लिए अप्लाई किए थे 78 नंबर के साथ। आपका श्योर सिलेक्शन हो जाएगा, आप बेफिक्र होकर नेक्स्ट स्टेप की तैयारी करें। एसटी कैटेगरी में बात करें तो अखिल जी ने अप्लाई किया है 65 नंबर के साथ। उम्मीद करते हैं कि आपका सिलेक्शन आसानी से हो जाएगा। टेक्नीशियन पोस्ट में यहाँ अलग अलग ब्रांचेज भी सिलेक्ट किए हैं। यदि आप ट्वेल्थ के हैं तो आपको सभी ब्रांचेज में मौका दे दिया जाएगा। अब हम नेक्स्ट पोस्ट की बात करें तो पर्सनल असिस्टेंट और सुपरिटेंडेंट का पोस्ट शायद अभी रह गया है, तो उस पर हम एक बार देख लेते हैं। तो पर्सनल असिस्टेंट और सुपरिटेंडेंट पोस्ट के लिए टोटल 14 छात्रों ने गूगल फॉर्म को भरा है, जिसमें 79 नंबर के साथ हर्षित गर्ग जी फर्स्ट पे हैं, अनुभव जी हैं 77 के साथ सेकंड पे, 74 के साथ सिद्धार्थ गुप्ता, मोहित जी हैं 71 के साथ फोर्थ पोजीशन पे, 71 के साथ फिफ्थ पोजीशन पे सार्थक ठाकुर जी हैं, संदीप कुमार जी हैं सत्तर नंबर के साथ सिक्स पोजीशन पे। स्क्रीन पे आप लोग एक बार डिटेल्स देख लीजिए स्टॉप करके। यहाँ मैक्सिमम छात्रों ने यूआर में अप्लाई किया है और ओबीसी के कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लीकेबल हैं, बाकी अदर कैटेगरी के छात्र इस फॉर्म को अप्लाई नहीं किए हुए हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप सब फोर्टीन स्टूडेंट्स हैं। अगर कट ऑफ की बात करें तो यूआर की सत्तर प्लस कट ऑफ रहेगी, वहीं ओबीसी की सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव के बीच कट ऑफ रहने की उम्मीद है। और यदि आप इतने ही स्टूडेंट्स हैं तो आसानी से सभी का सिलेक्शन हो जाएगा। बट अभी जो भी अपडेट्स और आ रहे हैं अगर उनकी बात करें तो जो छात्र छूट गए हैं जिन्होंने गूगल फॉर्म नहीं भरा है उसको देखते हुए हम ये कट ऑफ बता रहे हैं। तो सिक्सटी से सिक्सटी फाइव के बीच आपका ओबीसी का कट ऑफ रहने वाला है, वहीं सेवेंटी से सेवेंटी फाइव के बीच में यूआर का कट ऑफ रहेगा सुपरिटेंडेंट पोजीशन के लिए। जो भी छात्र इससे ऊपर की स्कोर गेन किए हुए हैं वो अपना कंप्यूटर पे स्किल टेस्ट की तैयारी करते रहें। उनको स्किल टेस्ट में स्प्रेडशीट, एक्सेल पे, पावर पॉइंट पे वर्क दिया जाएगा जिसको परफॉर्म करके वहाँ शो करना होता है, तो आप लोग उसकी तैयारी कर लीजिए। ये तो हो गया NIT Hamirpur में 68 छात्रों द्वारा दिया गया अपना अपडेट्स जिन्होंने गूगल फॉर्म को अप्लाई किया था। हमने वन बाई वन सभी पोस्ट का कैटेगरी वाइज डिटेल्स एक बार व्यू कर लिया। जो यदि यह वीडियो आपके काम की थी तो इसको लाइक कर दीजिए और ऐसे इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। वीडियो देखने के लिए सभी छात्रों का बहुत बहुत धन्यवाद।